स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज की हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि जो लड़कियों की जो उम्र है शादी करने की, उसे 18 साल से बढ़ाकर 21 साल की जाएगी। और अब इसको लेकर कई जगह प्रदर्शन मतलब कि विरोध चल रहा है, प्रदर्शन के विरोध चला है इसका, और कई समर्थन में भी आए हैं। तो दोनों चीज़ों के बारे में बात करेंगे, समर्थन समर्थन जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं और जो विरोध कर रहे हैं वो क्यों विरोध कर रहे हैं, और हमारे देश में जो अलग-अलग धर्म है उनमें शादी की उम्र क्या-क्या है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और भारत में पहले जो महिलाओं की शादी की उम्र क्या हुआ करती थी, इस सब के बारे में हम देखने वाले हैं। तो देखिए, हाल फिलहाल में मंत्रिमंडल ने पुरुषों और महिलाओं की जो शादी को एक समान लाने के लिए, मतलब कि पुरुषों की जो शादी है वो 21 साल और महिलाओं की जो शादी है वो भी अब 21 साल एक सेम एज पे की जाएगी, इनमें समानता रखी जाएगी, इसके लिए मंजूरी दे दी है। और एक ये जो prohibition of child marriage act 2006 है, इसमें और अन्य पर्सनल जो लॉ है उनमें संशोधन किया जाएगा कि महिलाओं की जो उम्र है वो 18 साल से बढ़ाकर अब 21 साल की जाएगी। और ये निर्णय किसने लिया है? ये जो निर्णय है मतलब कि एक समता पार्टी है, उनकी जो प्रमुख जया जेटली के नेतृत्व में एक 4 सदस्यीय टास्क फोर्स ने सिफारिश की थी कि भी 18 साल से बढ़ाकर 21 साल की जाए। और ये टास्क फोर्स क्या होता है? टास्क फोर्स ये जो है इन्होंने गठन किया था, यहाँ पर क्या थे, 4 सदस्य जो थे इस टास्क फोर्स में थे। इन्होंने महिलाओं की जो उम्र है उनको देखना था कि भी हाँ जो अब तक सही चल रही है, जो 18 साल है, क्या उसमें कोई फेरबदल की जानी चाहिए, या जो हेल्थ है उसको लेकर, या जो सोशल उनकी एक्सपेक्टेशन है मतलब कि वहाँ पर उनका स्वास्थ्य कैसा है, या फिर कहें कि जो शिशु मृत्यु दर, जो मातृ मृत्यु दर, या महिलाओं या जो माताएँ हैं और बच्चों में पोषण स्तर कैसा है, तो इन सब की जाँच करके इन्होंने अपनी रिपोर्ट की। और रिपोर्ट दी, रिपोर्ट में कहा गया कि अब उम्र जो है वो 18 साल से बढ़ाकर 21 साल की जाए। बहुत सारे एन जी ओज़ में, यूनिवर्सिटीज़ में इसका अध्ययन किया गया, जहां पर यह पता चला कि बच्चियां जो हैं, जो जो लड़कियां जो हैं वो चाहती हैं कि उनकी उम्र अब 18 से बढ़ाकर 21 साल की जाए। अब देखिए, आज की डेट में अगर आप अपने आपके घर में कोई कोई बच्ची आपसे पूछती है कि बताइए कि आप लड़कियों की एज 18 में मतलब कि लड़कियों की शादी 18 में ही क्यों कर दी जा रही है, जबकि लड़कों की उम्र 21 साल की उम्र में उनका ब्याह होना होता है, तो ऐसा क्यों? तो इसके पीछे एक बचकाना सा एक आप कह सकते हैं कि उदाहरण, उदाहरण क्या मतलब कि एक बचकाना सा जवाब दे सकते हैं कि यही कहेंगे कि जो लड़कियां हैं वो जल्दी किशोर हो जाती हैं तो इसलिए उनकी, या फिर वो ज़्यादा समझदार हो जाती हैं इसलिए। तो ये एक अटपटा सा जवाब हुआ करता था, सरकार के पास भी यही जवाब हुआ करता था। अब सरकार ने सोचा कि क्यों ना इसको पुख्ता किया जाए।
अब यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत इसके बारे में आप लोगों को बैकग्राउंड बता दी जा, बैकग्राउंड बता दें। देखिए, भारत में जो सबसे पहले जो महिलाओं की जो उम्र है वो एक तरीके से उसको नियमित करने का सबसे पहले काम हुआ था, वो 1929 यानी उन्नीस सौ उनतीस में ये जो ब्रिटिश शासन में हुआ था। यहाँ पर शारदा एक्ट के नाम से ये चीज़ें हुई थी, जहाँ पर 15 साल उम्र रखी गई थी लड़कियों के लिए और 18 साल उम्र रखी गई थी लड़कों के लिए। ये जो चीज़ है इसका नाम बदलकर चाइल्ड मैरिज एक्ट ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी नाइन कर दिया गया था। शारदा एक्ट का नाम चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट कर दिया गया था। अब फिर इसके बाद 1978 में इसमें संशोधन किया गया, जहां पर संशोधन करके 15 साल जो लड़कियों की उम्र है उसे 18 साल कर दिया गया और जहां पर लड़कों की उम्र 18 साल से कम और 18 साल है उसे बढ़ाकर 21 साल कर दिया गया। और यही जो चीज़ है इसे कहा गया, इसकी शॉर्ट फॉर्म है सी एम आर ए, और इस सी एम आर ए को बाद में पी सी एम ए कहा गया, जहां पर ये चीज़ें सेम टू सेम रखी गई हैं। क्लियर यहाँ पे। अब विभिन्न धर्मों में और जरा देख लें कि अलग अलग धर्मों में क्या क्या चीज़ें चलती हैं। हिंदुओं में देखिए, हिंदू मैरिज एक्ट के तहत शादी की जाती है। अब हर देखिए, हर जो शादी होती है उसको रजिस्टर कराना होता है, आ, मतलब कि मैरिज सर्टिफिकेट लेना होता है, तभी वो शादी जो है वो शादी मानी जाएगी, वरना वो शादी नहीं मानी जाती। अब यहाँ पर कहा गया है कि जो शादी जो हिंदू है, जो वहाँ पर हिंदू मैरिज एक्ट के तहत देखिए हर एक धर्म में अपने आ, अपने अकॉर्डिंग वहाँ पर शादी की जाती है। जैसे इस्लाम में अपने इस्लाम के अकॉर्डिंग की जाती है, तो हिंदू में हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत यह कहा गया है कि लड़की की उम्र कम आयु जो है वो 18 साल होनी जरूरी है और लड़के की उम्र 21 साल होनी जरूरी है। इस्लाम में क्या है, इस्लाम में कहा गया है कि जब लड़की जो है युवा व्यवस्था प्राप्त कर ले या या उसे नाबालिग की शादी को वैध माना जाए, मतलब कि उसने अपनी युवा व्यवस्था पा ली है एक स्टेज पे, तो वहाँ पर इनको वैध कर दिया जाएगा। अब इस्लाम में कहें कि इसमें यहाँ पर कोई उम्र का क्राइटेरिया क्यों नहीं है, तो इसीलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की बात की जा रही है कि जहाँ पर सभी के लिए इक्कीस साल जो है वो उम्र हो जाएगी लड़कियों के लिए। अब यहाँ पर इन सब में प्रावधान मतलब कि इन सब चीज़ों के लिए काफ़ी सारे कानून के अंदर संशोधन करने की संभावना है और जो ऑब्वियसली होगी भी। अब इससे फ़र्क क्या पड़ेगा, यानी लाभ क्या पड़ेगा? देखिए, लाभ तो ये पड़ेगा कि जो महिलाएं जो होती हैं, जो गरीब परिवार से होती हैं, जो उनकी कम उम्र में शादी हो जाती है तो गर्भ धारण करती हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। साथ ही साथ उनके जो बच्चे होते हैं उनमें पोषण स्तर काफ़ी ज़्यादा गिरा हुआ होता है, उनके स्वास्थ्य को लेकर, उनके मानसिक रूप से लेकर, यानी महिला महिला के ऊपर और बच्चे के ऊपर, दोनों के ऊपर प्रभाव पड़ता है। महिला सशक्तिकरण और लिंग समानता, मतलब कि इक्वलिटी लाना। देखिए, बच्चे के जन्म पे माँ की जो शैक्षिक स्तर है, उसका रहन सहन है, उसका स्वास्थ्य स्थिति है, सारी चीज़ों का प्रभाव पड़ रहा होता है। तो यहाँ पर जब उम्र बढ़ाई जाएगी ऑब्वियसली इसके ऊपर प्रभाव पड़ेगा, एक पॉजिटिव प्रभाव पड़ेगा। कह रहे हैं कि बाल विवाह की समस्या का समाधान भी मिलने वाला है। देखिए, वैश्विक स्तर पर भारत में सबसे ज़्यादा कम उम्र में शादियाँ होती हैं, लेकिन ये बहुत की चीज़ है कि भाई ये बाल विवाह में इसमें फ़र्क पड़ने वाला है कि अब बाल विवाह तो अब कहा जाए कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों की शादी को ना मतलब कि उसे लीगल ही नहीं माना जा रहा था। अब 21 साल कर देंगे तो ऑब्वियसली इसमें आंकड़े तो बढ़ी बढ़ने ही वाले हैं। अभी आता हूँ इस आंकड़ों के ऊपर। अभी जैसे देखिए इसका विरोध क्यों हो रहा है? विरोध करने वाले कह रहे हैं कि ये जो चीज़ है वो सही ढंग से चल नहीं पाएगी, क्योंकि आज की डेट में जैसे जिन युवाओं ने शादी कर रखी है अपने तौर पर, अब उसको एक तरीके से दंडित घोषित कर दिया जाएगा। अब विवाह रोकने वाले जो कानून है वो ऑलरेडी सही ढंग से काम कर ही नहीं पा रहे हैं। जैसे कि एन एफ एच एस फाइव ने एक रिपोर्ट दी, उसने उस रिपोर्ट में कहा गया कि गिरावट तो आई है 2015 के मामले में, ले 2015-16 के मुकाबले में गिरावट तो आई है, आ, लेकिन बाल विवाह मतलब बाल विवाह के मामले में जो 27% हुआ करता था दो हज़ार पंद्रह सोलह में, वो गिर कर 23% हो चुका है 2019-20 में, यानी मात्र 4% की गिरावट आई है। बावजूद इसके कितनी सारी स्कीम चला रखी है गवर्नमेंट ने इन चीज़ों को रोकने के लिए, लेकिन फिर भी ज़्यादा चीज़ें इसमें सुधार नहीं हो पाई हैं। सत्तर परसेंट से कम उम्र जो सत्तर परसेंट जो विवाह है वो कम उम्र के, वो एससी और एसटी कैटेगरी में सबसे ज़्यादा हो रहे हैं, जहाँ पर जैसे वंचित समुदाय में होते हैं। अब ये कानून आ जाने से ये चीज़ें अब जो है वो अंडरग्राउंड होने लग जाएंगी, यानी होंगी लेकिन अब छुप छुप कर होंगी। क्लियर यहाँ पे अब एक ये चीज़ होगी। अब साथ ही साथ बड़ी संख्या में जो विवाह हैं, अब कह रहे हैं कि उनका क्रिमिनलाइजेशन हो जाएगा, यानी अपराधीकरण होने वाला है कि देखिए अब जिन महिलाओं का विवाह इक्कीस साल से पहले हो गया, अब क्या होगा उनका? अब ये कानून आने पर उनको क्या आया, उनके परिवारों को आपराधिक बना दिया बना दिया जाएगा। खैर इसके पीछे तो गवर्नमेंट जो है वो अपना डेफिनेटली अपना क्लियर स्टैंड तो देगी ही देगी कि भाई ये सब चीज़ों के लिए कैसे किया जाएगा। अब शिक्षा में एक कमी की बड़ी समस्या, देखिए U N F U N F P A द्वारा state of the world report 2020 प्रस्तुत की गई। उसके अनुसार बताया गया कि भारत में बिना शिक्षा वाली जो महिलाएं हैं 51% और जो प्राथमिक लेवल की शिक्षा प्राप्त कर चुकी हैं उसकी 47% 18 साल की उम्र में शादी कर ली थी। मतलब इतनी ज़्यादा संख्या में 18 साल में शादियां हो रही हैं। अब इसके अलावा कह रहे हैं कि international centre for research on women के ऊपर एक अध्ययन किया गया, उसमें पाया गया कि जो स्कूल के जो बाहर लड़कियां हैं और जो स्कूल में पढ़ रही जो लड़कियां हैं, मतलब उनके मुकाबले 3.4 गुना जो बाहर मतलब कि जो स्कूल में नहीं जाती हैं उनका विवाह 18 साल से कम उम्र में हो जाता है। तो ये एक चीज़ें हैं। तो इसमें कुछ आ, कह रहे हैं कि कुछ लाभ है, कुछ हानि भी है। देखिए हानि के ऊपर तो गवर्नमेंट का कहना है कि देखिए हमारे पास एक स्टिक जवाब नहीं था एक तरीके का। अब कोई पूछे कि लड़कियों के लिए 18 क्यों, लड़कों के लिए 21 क्यों, तो मैंने कहा ना एक बचकाना सा जवाब होता है कि लड़कियां ज़्यादा जल्दी से समझदार हो जाती हैं, युवा हो जाती हैं, तो इस करके इनकी इनको इनको इनकी शादी कर दी जाती है। खैर ये अब गवर्नमेंट का कहना है कि अब दोनों में इक्वालिटी आ जाएगी, लड़कियों के लिए भी 21 और लड़कों के लिए भी 21 होगी। अब आगे की राह क्या है, देखिए शिक्षा को बढ़ावा देना होगा। कार्यकर्ताओं का कहना है कि जो एक्टिविस्ट उनका कहना है कि तो बाल विवाह में देरी एक तरीके से इस तरीके से हो सकती है कि अगर शिक्षा सही ढंग से पहुंचाई जाए, सामाजिक सुधार उनका किया जाए, आर्थिक सुधार अगर उनका किया जाए, स्कूली शिक्षा, बिजनेस ट्रेनिंग, सेक्स एजुकेशन, ये सब चीज़ें प्रोवाइड की जाए, स्कूलों तक पहुंच बढ़ानी जरूरी होगी। सरकार को जो दूर दराज जो क्षेत्र हैं वहां पर लड़कियों के लिए स्कूल खोलने होंगे, कॉलेज खोलने होंगे, या फिर कॉलेज तक पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था करनी होगी।
अब जहां पर लोगों में ये कम उम्र को लेकर हो रहा है 18 साल, यहाँ पर लोगों में जागरूकता बढ़ानी होगी कि अब उम्र बढ़ाई जानी चाहिए 18 से लेकर 21। जो नया कानून आया है वो लोगों तक बताया जाना चाहिए कि हाँ अब 21 साल की जा रही है, ताकि जो वो शादी जो है बच्चियों की वो अब 21 साल पे ही कर पाएँ। क्लियर यहाँ पे। तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी कि अब बच्चों की जो बच्चियां हैं अब उनकी उम्र 18 साल से लेकर अब 18 साल से बढ़ाकर 21 साल की जाएगी, उसको अनुमति मिल चुकी है। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपको जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आई है तो दोनों को, वीडियो को और चैनल को शेयर कर ही सकते हैं। Thank you for watching this video.